नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अजय सिंह है और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं अपने चैनल NEELAM FOODS में। और दोस्तों, आज का जो वीडियो है वो कुछ क्वेरीज मेरे पास आ रही थी, कुछ प्रॉब्लम्स गर्मी में बहुत सारे मैन्युफैक्चरर फे, फेस कर रहे हैं, उसके ऊपर है। कॉमन समस्याएं दोस्तों, लेकिन नुकसान बड़ा हो जाता है। वो ये समस्या क्या है दोस्तों कि गर्मी के समय में पट्टा ना बनना, ये पहली समस्या है, और हीटिंग चैम्बर पे माल फूल जाना, ये दूसरी समस्या है। तो पहला तो मैं आपको बताऊंगा कि पट्टा ना बनना वो किस लिए नहीं बन पाता है, समस्या क्यों आती है इतनी ज़्यादा। एक तो गर्मी का सीज़न है, इसके बाद जो है जो इस समय गेहूं आ रहा है वो भी नया है, और नए गेहूं नए गेहूं पे क्या होता है कि ज़्यादा एक तरह से टेक्निकल भाषा का मैं अगर यूज करूं तो उसमें ग्लूटन जो है सही से एक्टिव नहीं होता है, ग्लूटन पार्ट की कमी होती है। और अगर अगर हमारे गेहूं में ग्लूटन अच्छा नहीं है तो उसमें लस्सी अच्छी नहीं होगी। लस्सी का मतलब होता है पकड़, अगर पकड़ अच्छी नहीं है तो भी समस्या ये आती है। और या तो फिर आपकी जहाँ पे मशीन रखी हुई है वहाँ पे डायरेक्ट हवा कहीं ना कहीं से आ रही है, माल सूख रहा है, बहुत ज़्यादा गर्म हो रही है वहाँ पे। इसके लिए आपको थोड़ा सा फैक्ट्री को स्ट्रक्चराइज करना पड़ेगा। और दोस्तों, अगर आप पहले से काम कर रहे हैं तो इन चीज़ों को आप तुरंत समझ ही गए होंगे, और अगर आप नए हैं तो हो सकता है चीज़ें आपको उतनी समझ में ना आई हों। लेकिन दोस्तों, अगर आप नई फैक्ट्री चलाना चाहते हैं या फिर आपने नया नया अपना प्लांट लगाया है और वहाँ पे अगर इस तरह की समस्याएं आ रही हैं तो एक आप ये मानिए कि आपको proper information, proper proper knowledge और एक तरह से प्रॉपर training की ज़रूरत है। वो training के लिए आपको कहीं ना कहीं से उसका अरेंजमेंट आपको करना पड़ेगा, या फिर आप हमारे यहाँ आइए या आप अपने यहाँ ही कहीं जो पुरानी फैक्ट्रियाँ हों जो अच्छे से वर्क कर रही हों, जिनको इन चीज़ों के बारे में अच्छा खासा कमांड हो, ये बहुत ज़रूरी है। तो वहाँ पे जाके आप विजिट कर सकते हैं, उनसे आप बातचीत करके अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो ये चीज़ दोस्तों क्या है कि noodles की फैक्ट्री लगाने पे यही सब सारी चीज़ें होती हैं कि हर समय आपको चेंज करना होता है, और जैसे जैसे आप काम करते जाते हैं उसका एक्सपीरियंस आपको होता जाता है और वहाँ पे चीज़ें आपकी फिर धीरे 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 करके वो प्रॉब्लम्स आपकी सॉल्व होती हो जाती हैं। लेकिन पहले से ही अगर आप सीखे हुए होते हैं, पहले से चीज़ें आपको पता होती हैं, पहले से आपको वो सारा कुछ मेंटेन कैसे करना है सारा कुछ पता है, तो मेन ये है कि आपको जो है लॉस नहीं होता है। और बिज़नेस में लॉस से बचना ये बहुत ज़रूरी है। वो तभी आप बच सकते हैं जब आपको उसके बारे में प्रॉपर इंफॉर्मेशन हो, प्रॉपर आपको उसके बारे में काम करने का पता हो।
और दोस्तों दूसरा मैं थोड़ा सा ये ये बताना चाहता हूँ कि अगर आ, आ, हाँ मैंने एक प्रॉब्लम और बताई थी कि अगर आप रूम पे माल फूल रहा है तो वो उसका फूलने का कारण एक ही होता है कि उस रूम, या तो वो रूम बहुत ज़्यादा पहले से गर्म हो रहा है, उसमें चारों तरफ से धूप लग रही है, इस वजह से उसके वो बहुत ज़्यादा गर्म हो रहा है, और जैसे ही आप एग्जॉस्ट चलाते हैं तो माल तुरंत सूखना शुरू हो जाता है, इसकी वजह से माल फूल जाता है। या दूसरा कारण होता है कि उसमें बाहर के, बाहर की जो हवा है, आपका जो रूम जो कंट्रोल पे है आपके, वो कंट्रोल पे नहीं है, उसमें बाहर की हवा लग रही है, बाहर से जो है टेम्परेचर तुरंत हाई हो रहा है, तो इस वजह से भी तो यहाँ भी आपको उसकी बचत करनी पड़ती है। और दोस्तों एक चीज़ का मैं डिस्कशन आपसे ये करना चाहता हूँ, उसको वीडियोज़ इस वीडियो पे ही डिस्कस कर देना चाहता हूँ, क्योंकि अगर एक ही चीज़ के कॉल्स मेरे पास कई बार आते हैं तो मुझे फिर मुझे भी थोड़ी प्रॉब्लम होती है। तो मैं आपको ये आप क्लियर बता देना चाहता हूँ कि ट्रेनिंग ट्रेनिंग में जब आप आएंगे तो पहले तो आपको अपॉइंटमेंट लेके आना है। दूसरा दोस्तों ये है कि ट्रेनिंग के जो चार्जेस हैं वो आपको यहाँ फैक्ट्री आने के बाद पे करने हैं, किसी भी तरह का ऑनलाइन पेमेंट नहीं है एडवांस में, ये आपके लिए अच्छा ही है। मैं इसलिए इस चीज़ को क्लियर कर रहा हूँ कि कहीं ऐसा ना हो कि कोई, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग यूट्यूब में देख देखते हैं और उसी से आते हैं, तो वहाँ एक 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 कहीं ना कहीं देखिए दोस्तों हर तरह का फ्रॉड भी चलता है। तो आप अगर मेरा वीडियो देख रहे हैं तो आपको किसी के भी अगर अकाउंट में कोई पैसा नहीं लगाना है, आप डायरेक्ट जो मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है वो आपको वीडियो में मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उसमें मुझसे आप बात करिए। टाइमिंग आप मुझसे ले सकते हैं, उस टाइमिंग के बीच में आपको यहाँ पे आना है। ट्रेनिंग तीन दिन का होता है मेरी तरफ से, बट अगर आपको चीज़ें समझ में कभी कभी होता है कि नहीं आती हैं तो आप उससे ज़्यादा भी समय यहाँ पे रुक रुक सकते हैं। यहाँ पे रुकने का और खाने का ये दोनों खर्चे आपको अपने खुद से मैनेज करने पड़ेंगे। और ट्रेनिंग जो है वो फैक्ट्री में होती है, जैसे कि आपने अगर मेरे पुराने वीडियो अभी मैंने जो लगाए हैं वो देखे होंगे तो मैंने ट्रेनिंग के भी डाले हैं। तो ट्रेनिंग फैक्ट्री में होती है, प्रैक्टिकल ट्रेनिंग है और कि किस तरह से काम होता है, इन सारी चीज़ों के बारे में डीप तरीके से हम बातचीत करते हैं और जिस तरह से एक टेक्निकल जो जितनी इन्फॉर्मेशन है वो भी हम सब कवर करते हैं। और ये इस त, इतना हम आपको यहाँ से परफेक्ट करके भेजते हैं कि जब आप अपनी फैक्ट्री में जाएंगे तो आपको आधारभूत आवश्यकताओं पे आपको बिल्कुल आप ओके रहेंगे और किसी भी तरह के आप लॉस से बिल्कुल आप वाकिफ़ रहेंगे, वहाँ पे आपको कोई कोई इस तरह की समस्याएं आपको नहीं होने वाली हैं। हाँ, दूसरी चीज़ ये है कि ट्रेनिंग में अगर आप आने का प्लान बना रहे हैं तो हो सके तो अपने साथ में एक आध लोगों को लेके आइए, जिससे कि ट्रेनिंग के चार्जेस नहीं बढ़ेंगे, बट ये है कि ये आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद हो जाएगा। तो इसको भी आप एक तरह से एज ए अपॉर्चुनिटी ले सकते हैं। और दूसरा ये दोस्तों कि ट्रेनिंग की जब आप मुझसे कॉल पे बात करते हैं तो मैंने पहले ही बता रखा है कि सबसे पहले कि आप अपना मार्केट का सर्वे वर्वे करके ही ट्रेनिंग में आने का टाइमिंग लें। और दोस्तों एक चीज़ ये है कि जो मेरी फ़ीस है, मैं फ़ीस भी आपको क्लियर कर देना चाहता हूँ कि मेरी फ़ीस पंद्रह हज़ार रुपये है। वो चाहे आप अकेले आ जाएं या फिर अपने साथ में एक दो लोगों को लेके आएँ। अगर आप अकेले आते हैं तब भी आपको पंद्रह हज़ार पे करने पड़ेंगे, अगर आप एक दो लोगों को अपने साथ लेके आते हैं तब भी आपको पंद्रह हज़ार ही पे करने पड़ेंगे। और यहाँ पे दोस्तों ट्रे आप कहीं से भी हैं, हिंदुस्तान के किसी भी कोने से हैं, आप कहीं से मेरा वीडियो देख रहे हैं, तो ट्रेनिंग के जब आप मुझसे कॉल पे बात करते हैं तो ठीक है, आप ट्रेनिंग का मुझसे कंफर्म कर लीजिए, बट उस जो ट्रेनिंग की फ़ी है उस पर बहुत ज़्यादा नेगोशिएशन मुझसे मत करिए, क्योंकि मैं नेगोशिएट आपसे करूँगा नहीं। और ये हो सकता है कि आपको वो चीज़ थोड़ी अच्छी ना लगे, बट मैं इसको इसलिए वीडियो पे बोल रहा हूँ कि वहाँ पे आप कन्वर कन्वर्सेशन मत करिए, क्योंकि उन चीज़ों पे मैं जो है किसी तरह कोई कंप्रो ना ही मैं सिखाने पे कंप्रोमाइज़ करता हूँ और ना ही मैं ट्रेनिंग की फ़ीस में कंप्रोमाइज़ करूँगा। तो प्लीज़ जो है इसको थोड़ा सा ज़रूर ध्यान रखिए। अगर आप यहाँ पे आ रहे हैं तो मेरा मेरी जो पहली प्रायोरिटी होती है वो यही होती है कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें सिखाना और जो भी आपकी प्रॉब्लम्स हैं उन्हें सॉल्व करना, वो मेरी प्रायोरिटी है। और आपकी प्रायोरिटी है कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को सीखना, ना कि ट्रेनिंग की फ़ीस में बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व हो जाना कि ज़्यादा है, कम है, कम है, ज़्यादा है, ऐसा करके यहाँ पे आपका ही नुकसान होगा दोस्तों, क्योंकि आप जिस पर्पज़ से यहाँ पे आ रहे हैं वो पर्पज़ आपका पूरा होना चाहिए। बिज़नेस ट्रेनिंग है ये, किसी तरह कोई स्कूल नहीं है कि आपको स्कूलिंग कराई गई। हो सकता है कि उसका यहाँ पर जो जो चीज़ें आपको बताई जाएंगी, सिखाई जाएंगी, वो आपके सीधे आपके बिजनेस से रिलेटेड हैं, आपके फाइनेंस से रिलेटेड रिलेटेड हैं। अगर आप ट्रेनिंग को अच्छी तरह से अटेंड करते हैं, आप, आप आपको उसका पूरा फ़ायदा मिलेगा। और फ़ायदा इस तरह से मिलेगा दोस्तों कि जो आप फ़ीस दे रहे हैं, जो भी आप, ये तो दोस्तों हफ्ता दस दिन में ही आपका रिकवर हो जाएगा। तो किसी भी चीज़ को सीखने के लिए एक बार मेहनत करनी पड़ती है, ना कि बार बार। तो बस मैं ये इसलिए कह रहा हूँ आपको कि एक एक फ़ीस को लेके आप इतना बड़ा इशू ना बनाएं कि कि उसी के कि जब आप मुझसे कॉल पे बात करें तो केवल उसके बारे में ही बात करें। मैं ज़्यादा कन्वर्सेशन आपको आपसे इस विषय पे नहीं कर पाऊँगा। हाँ, आपकी जो प्रॉब्लम्स हैं, आपकी जो जो चीज़ें जिन जिन चीज़ों से आपको नुकसान हो रहा है या फिर जो चीज़ें आपको जाननी समझनी है, उसके लिए अगर आप मुझसे बात करेंगे तो मुझे भी अच्छा लगेगा और मैं आपसे ज़्यादा से ज़्यादा मैं आपको उन चीज़ों को उन चीज़ों उन टॉपिक पे बात कर पाऊँगा और आपको समझा पाऊँगा कि किस तरह किस तरह से इस समस्या को आप सॉल्व कर सकते हैं जिस जिसका फ़ायदा आपको मिलेगा। तो इस चीज़ को थोड़ा सा मतलब माइंड मेकअप करके चलिए कि हमें किस तरह से हम अगर आप ट्रेनिंग पे आ रहे हैं तो उसका फ़ायदा आपको किस तरह से लेना है, अपने बिज़नेस पे किस तरह से लेना है। और noodles का बस मैं इतना ही कहूँगा दोस्तों कि noodles का बिज़नेस एक ऐसा बिज़नेस है कि इसको आप इंडिया के किसी भी कोने पे कर सकते हैं और वहाँ पे आप देखेंगे कि noodles की मार्केट आपको हर जगह मिलेगी। क्योंकि जो कि मैंने देखा है कि ये एक तरह से इंडिया का एक ऐसा फास्ट फूड हो चुका है कि ये इसका मार्केट स्ट्रक्चर ही अलग हो चुका है। ये इसकी कंजम्पशन, इसका सारा कुछ आप अगर आप सही तरह से मार्केट सर्वे करेंगे तो सारा कुछ आपके हाथ में होगा। मुझे ज़्यादा कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है। मार्केट, मैं मार्केट सर्वे पे भी कोई सेपरेट वीडियोस बनाने का प्रयास करूँगा किस तरह से मार्केट सर्वे आप करें जिससे आपको एक अच्छा सर्वे मिल पाए। बट मैं एक एक सिंपल लैंग्वेज में कहूँगा कि आप सीधे मार्केट जाइए, मार्केट जाके ही आपको सारी चीज़ें पता चलेंगी। हर चीज़ को किसी भी, हर कभी कभी ऐसा होता है दोस्तों कुछ छोटी छोटी चीज़ें होती हैं, लेकिन हम उसे बहुत ज़्यादा टेक्निकलिटी से देखते हैं तो उतनी टेक्निकलिटी से देखने की ज़रूरत नहीं है। मैं तो मैं तो एक ऐसे चीज़ें बताता हूँ जिससे आपको हर चीज़ बहुत आसान लगे और आसानी से समझ में आए। तो ठीक है दोस्तों, मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।